एक एकड़ से तीन लाख का लाभ, तीन महीने में एक किलो की मछली। किसान साथियों, साठ परसेंट किसान इसी मछली पालन की खेती करते हैं। हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं। आज हम बात करने वाले हैं Pangasius मछली की, जिसको पंगास बोलते हैं, कई जगह जासर बोलते हैं। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं Pushpak rathiya और आप देख रहे हैं koytur fish farming India। आज आप हम हमारे चैनल में, हमारे इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Pangasius की खेती क्यों करें और इस Pangasius को आप कैसे फार्मिंग करें और हम पंगास को पालने के लिए अपने तालाब की प्रिपरेशन या पौंड की प्रिपरेशन कैसे करें, अपने तालाब में कितने बच्चे स्टॉक करें और हम अपने कल्चर को कैसे आगे बढ़ाएं कि हमारा जो मैक्सिमम लाभ हो। दोस्तों, पहला सवाल होता है कि हम पंगास की फार्मिंग आखिर क्यों करें। देखिए, तो इसका मेन कारण क्या होता है कि पंगास एक बहुत ही एक हार्डी फिश मानी जाती है जिसकी बहुत ही फास्ट ग्रोथ होती है। अगर आपके तालाब में डिजॉल्व ऑक्सीजन की कमी हो तो भी यह मछली आपको इजीली सर्वाइव कर जाती है। और ये मछली इतनी हार्डी है कि अगर पानी में सैलिनिटी की कमी हो तो भी मछली सर्वाइव कर जाती है और सैलिनिटी ज़्यादा हो तब भी मछली सर्वाइव कर जाती है। तो दोस्तों, बिजनेस के पर्पज से देखें तो यदि अपन उत्तर भारत की ओर चले तो पंगास की डिमांड बहुत ज़्यादा है। खासकर मैं उत्तर प्रदेश की बात करूं, बिहार की बात करूं, इस तरह बात करूं, हरियाणा की बात करूं, तो इधर Pangasius की डिमांड अच्छी खासी है। तो पंगास क्या है ना, एक सिंगल स्पाइन या सिंगल कांटे की मछली है जिसमें मात्र एक कांटी होती है, मांस ही मांस होती है और जिसे आसानी से आप फिलेट कर सकते हैं, उसका मांस आप निकाल सकते हैं। इसके अलावा आप पंगास को तालाब में पॉलीकल्चर यानी कि अलग-अलग मछलियों के साथ भी आप फार्मिंग कर सकते हैं और इसमें इस मछली को कोई दिक्कत जो है नहीं होती, दूसरी मछलियों को भी ये हाइब्रिड मांगुर की तरह नहीं खाती है। अब हम पंगास मछली की खेती कैसे करें और उसके बारे में डिटेल रूप से आज जो है जानेंगे। तो दोस्तों, अब से आपको जो भी बताया जाएगा वह सब एक एकड़ के हिसाब से, यानी कि तिरालीस हज़ार पाँच सौ साठ स्क्वायर फीट जो एरिया होता है, गवर्नमेंट का एक स्टैंडर्ड एरिया होता है, उसके हिसाब से आपको जानकारी हम देने का प्रयास कर रहे हैं। तो आप उसी हिसाब से अपनी तालाब, हो सकती है आपकी तालाब आधे एकड़ की हो, हो सकती है एक हेक्टेयर की हो, तो आप उसके हिसाब से इसको कैलकुलेट जो है तो कर लीजिएगा। तो पहली प्रक्रिया क्या होगी कि तालाब की तैयारी मतलब कैसे आपको करनी है, या एक एकड़ तालाब में आपको क्या करना पड़ेगा कि दो मीटर से ज़्यादा जिसकी गहराई नहीं होगी, क्योंकि Pangasius को कम गहराई में पालनी चाहिए, ज़्यादा गहराई में पालेंगे तो दिक्कत होगी। तो पंगास एक एयर ब्रीदर मछली है जो ऊपर आके सांस लेती है। बार बार आपने देखा होगा कि पानी के ऊपर में आती है और सांस लेके नीचे चली जाती है। तो इसलिए अगर तालाब की गहराई ज़्यादा होगी तो आपकी जो मछलियाँ को ज़्यादा दूर तक आना पड़ेगा, फिर नीचे जाएगी, फिर ऊपर आएगी, तो इससे क्या है ना, ज़्यादा थकावट होगी और मछली को ज़्यादा जो ग्रोथ नहीं हो पाएगा। तो इनसे इसकी जो एनर्जी है वो लॉसेस होंगे। और देखिए, ग्रोथ के लिए आपको इसमें ज़्यादा फीड जो है डालना पड़ जाएगा यदि मछली को ज़्यादा एनर्जी लेना पड़ेगा। तो आप तालाब बनाने में दूसरा सवाल आता है कि उसको कैसा रखें, आखिर कच्चा बनाएं या Pond liner का बनाएं या सीमेंट का बनाएं। तो देखिए दोस्तों, ये डिपेंड करता है कि आपका जो लोकेशन है जहां पर आप फार्मिंग कर रहे हैं, अगर आपके तालाब की मिट्टी में पानी रुकता है तो आप आराम से कच्चा तालाब बना सकते हैं, और अगर आपके तालाब में पानी की समस्या है, पानी नहीं रुकती है, तो आप पक्का तालाब या लाइनर तरफ की जा सकते हैं। अगर आप इसके लिए डिटेल वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा, और Pond liner tank को समझना चाहते हैं तो मैं i Button में वीडियो डाल दे रहा हूँ, वहाँ जाकर के आप बिल्कुल इसको देख लीजिएगा। तालाब बनाने के बाद आपको दो से तीन दिनों के लिए छोड़ देना होगा। इसके तालाब को जितना अपन सन ड्राइव कर सकें, धूप से जितना सुखा सकें, उतना बेहतर है।
इसके बाद आप तालाब में पानी भरें और उसमें चूने का छिड़काव कर दें। चूने से आपके तालाब में जो अनचाहे जो बैक्टीरिया हैं, फंगस है, वो सारे के सारे मर जाएँगे। फिर आपको तालाब में को, तालाब को इसके साथ साथ आपको फर्मेंटेट करना पड़ेगा, यानी कि आपको तालाब को नेचुरल फ़ीड जो प्लैंकटन्स होते हैं उसके लिए आपको रेडी करना है। और मछलियों के लिए जो नेचुरल फ़ीड है, जो प्लैंकटन्स है, चाहे जू प्लैंकटन की बात करूँ या फाइटोप्लैंकटन की बात करूँ, इस हिसाब से आपको एक एकड़ के तालाब में पाँच किलो की यूरिया, पाँच किलो की डीएपी या उसके बदले में नहीं है आपके पास तो सिंगल सुपर फास्फेट से भी आप काम चला सकते हैं। तो इससे आपके तालाब में नेचुरल फ़ीड आ जाएगा और आपका फ़ीड का जो कास्ट है वो बीस से तीस परसेंट तक कम हो सकता है। अगर आप मछलियों के तालाब को कैसे प्रिपेयर किया जाता है इसके बारे में भी आप विस्तृत जानकारी चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। तो दोस्तों, अब आपका तालाब तैयार हो गया है, तो आपको मछलियों के बच्चे तालाब में डालने हैं, जिसे हम लोग नॉर्मल बोलचाल की भाषा में स्टॉकिंग कहते हैं। तो मछलियों की स्टॉकिंग का जो मुख्य रूप है, या तो आप हाई डेंसिटी में जाएँगे या फिर आप लो डेंसिटी फ़ार्मिंग में जाएँगे। तो दो, दोस्तों, अगर आप एक अनुभवी किसान हैं, आप लंबे समय से फार्मिंग कर रहे हैं, तो आप हाई डेंसिटी की ओर तरफ जाएँ, और यदि आप नए किसान हैं तो आप बिल्कुल लो डेंसिटी की तरफ जाएँ। अगर आप कल्चर को पहले से प्लान कर रहे हैं तो देखिए अक्टूबर या नवंबर के महीने में आप अपने लिए सीड स्टॉक कर सकते हैं, जिससे आपको जो ईस्टर्न सीड है मार्च या अप्रैल में फिंगर लिंग के जो साइज के जो बच्चे हैं, यानी कि 10 ग्राम से 15 ग्राम के साइज, आपके पूरे हथेली की लंबाई के साइज के बच्चे इजीली जो है आपको अवेलेबल रहेंगे। आप अप्रैल या मई तक इन्हें स्टॉक करेंगे तो आप अक्टूबर या नवंबर में एक हार्वेस्टिंग आप कर सकते हैं, या फिर आप सीधे फिंगरलिंग को अपने तालाब में डालें तो आपका हार्वेस्टिंग जो है जल्दी हो जाएगा। दोस्तों, एक एकड़ तालाब में आप 8000 से लेकर के 10000 बच्चे स्टॉक कर सकते हैं और कुछ लोग तो 10000 से लेकर के 12000, 15000 तक के बच्चे स्टॉक करते हैं। अगर आप डिजीज़ मैनेज की मैनेजमेंट की बात करें या जैसे अन्य चीज़ों को अच्छे से मैनेज कर पाते हैं तो आप भी हाई डेंसिटी फ़िश फ़ार्मिंग आराम से कर सकते हैं। तो दोस्तों, पंगास एक जल्दी बढ़ने वाली फ़िश है, जिसे आप इन्वेस्टमेंट को जल्दी हार्वेस्ट करके अपने पैसे को रोटेट बार बार जो है कर सकते हैं। तो देखिए, इसके बाद बात आता है, मछली आपने स्टॉक कर ली, अब बारी आती है फीड की। तो आपको तालाब को सबसे पहले जो फ्लोटिंग फीड होते हैं, जो फार्मुलेटेड फ्लोटिंग फीड होते हैं, वही आपको डालना चाहिए, जो कि पानी के ऊपर आकर के तैरता रहता है। इससे आपको समझने में आसानी होगी कि आपको कितने दाने डालने हैं, कितने आपको नहीं डालने हैं। तो आपको फ्लोटिंग फीड क्यों डालनी चाहिए? तो देखिए, इसके लिए क्या है कि आपने यदि कमर्शियल फीड खिला रहे हैं तो आपकी मछलियों को आपने कितनी दाना दे रखी थी और उन्होंने कितने दिन में दाना उठाया है, इसके बाद आगे के दाने का आप प्लानिंग कर सकते हैं। तो इसके हिसाब से आप इसको फ्लोटिंग फीड आपको देनी चाहिए। आपको मछलियों को उनके बॉडी वेट के अनुसार भी आप फीडिंग दे सकते हैं, या चाहे तो आप उसको डिमांड फीडिंग भी आप करा सकते हैं। यदि आप फिंगरलिंग साइज की स्टॉकिंग कर रहे हैं तो आपको मछलियों के जो बायोमास के अनुसार जो है ना सात परसेंट पूरे बॉडी वेट के हिसाब से आप प्रोटीन फीड उनको खिला सकते हैं। दोस्तों, मछली पालन में सबसे ज़्यादातर जो पैसा है वो फीड पर ही आपका खर्च होगा। अगर आप सही तरीके से फीड नहीं डालेंगे तो आपका नुकसान जो है बढ़ जाएगा। और एक्सेस फीड या जो अतिरिक्त फीड है, तालाब में देखिए बहुत सारी जो है बीमारियाँ लेकर के आएंगी, क्योंकि वो स्लज में कन्वर्ट हो जाएगा। हर 10 से 15 दिन में आपको मछलियों का एक सैम्पलिंग कर लेनी चाहिए। यदि आप इतने दिन में भी नहीं कर पाते हैं तो महीने में एक सैम्पलिंग जो है आप कर ही लीजिएगा। और मछलियों का एक एवरेज बॉडी वेट कितना होता है इसे आप निकाल लीजिएगा और इससे आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा कि आपको कितने फीड डालने की आवश्यकता है। फीड के मामले में एक और ज़रूरी जो पॉइंट है, महत्वपूर्ण पॉइंट है, वो है प्रोटीन का मात्रा, कि आपके फीड में कितनी मात्रा में प्रोटीन आपकी होनी चाहिए। तो देखिए, अगर आप छोटे साइज के बच्चे स्टॉक कर रहे हैं तो उनमें प्रोटीन बहुत अधिक चाहिए, लेकिन कुछ भी हो आपको कम से कम 28% प्रोटीन आपको देनी चाहिए। बहुत सारे लोग अलग-अलग चीज़ों को फीडिंग में डालने की कोशिश करते हैं, तो देखिए उसमें दो समस्याएं आ सकती हैं। एक तो मछलियों को जितने प्रोटीन चाहिए वो पूरा नहीं होगा, और दूसरा आपका जो कल्चर का टाइम है, ड्यूरेशन है, वो आपका बढ़ जाएगा। जहां आप साल भर में दो हार्वेस्ट लेने की सोच रहे थे, वहां सिर्फ एक ही बार आप हार्वेस्ट ले पाएंगे। तो फीड एक बहुत ज़रूरी पैरामीटर्स है, बहुत ज़रूरी चीज़ों में से एक आती है मछली पालन के लिए। तो आप अपने फीड पे कोई प्रकार का कंप्रोमाइज़ मत कीजिएगा। दोस्तों, यहाँ तक अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, ताकि जो ये ज्ञान है वो शेयर होता रहे और आपके दोस्तों तक भी इसका लाभ जो है पहुंच सके। अब बढ़ते हैं सबसे ज़रूरी टॉपिक पे कि आखिर profit कितना होगा, क्योंकि घूम फिर के बात आती है कि पैसा कितना कमाएंगे। तो दोस्तों, जैसे पहले ही बताया गया है कि पंगास जो है एक बहुत ही हाई ग्रोथ करने वाली मछली है, बहुत जल्दी बढ़ने वाली मछली है। इसी के लिए अगर आप फिंगरलिंग का स्टॉक कर रहे हैं तो 180 से 200 दिनों के अंदर अंदर यह मार्केटेबल साइज की हो जाती है। आमतौर पर एक किलोग्राम की मछली को तैयार करने में आपको लगभग आपको पैंसठ से सत्तर रुपये खर्च जो है आ जाएगा। अगर आप कुछ भी खुद नहीं करते या आपका ज़मीन भी लीज में लिया हुआ है तो भी एक किलोग्राम मछली तैयार करने में आपका पैंसठ से सत्तर रुपये खर्च तो हो ही जाता है। मार्केट में Pangasius मछली का जो रेट है होलसेल में सौ रुपये से लेकर के एक सौ पाँच रुपये तक का भाव छत्तीसगढ़ में चल रहा है। उत्तर प्रदेश बिहार की तरफ बात करूँ तो वहाँ अच्छा खासा एक सौ चालीस रुपये तक का रेट पहुँच जाता है। अब भारत में आ, कौन से हिस्से संबंधित हैं, ये काफ़ी डिपेंड करता है कि आपका रेट क्या जाएगा। जैसे मैंने बोला कि बिहार में 140 का छू रहा है, जबकि छत्तीसगढ़ में 100, 105, 115 तक का भाव है। तो अलग-अलग एरिया में अलग-अलग रेट हो सकते हैं। आप एक बार इसके लिए मार्केट रिसर्च जरूर कर लीजिएगा। तो अगर हम एक एकड़ तालाब की बात करें और 8000 मछलियों को हिसाब से लेके चलें तो 8 टन मछलियाँ हो गई। और इसके हिसाब से यदि आप सत्तर रुपये खर्चा करते हैं, तीस रुपये के हिसाब से भी आप अपना profit लेकर के चलते हैं, तो देखिए एक एकड़ में आपका ढाई लाख के आसपास आपका profit जो है ईजिली हो जाता है। और अगर आप अपने कल्चर को अच्छी तरह से मैनेज कर पाते हैं और इसी को आप पंद्रह टन तक ले जाते हैं तो सोचिए यही फ़ायदा आपका जो है डबल हो जाता है।
तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं कुछ महत्वपूर्ण बातें जो पंगेसियस पालन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। पंगेसियस में हाई डेंसिटी कल्चर में कुछ फंगल बीमारियां आती हैं और जिनका ट्रीटमेंट करना जरूरी है। मछलियों के सीड को डालने के पहले आप उनको टेन परसेंट पोटेशियम परमैंगनेट, जैसा कि हम लोग वाटर सैनिटाइज करते हैं, उस तरीका से घोल बना करके आप उसे मछली को डुबा के रख दीजिएगा पंद्रह से बीस सेकेंड के लिए और फिर उन्हें जो है आप वहाँ से निकाल लीजिएगा। तो इससे सीड में जो दूसरी जगह से जो बीमारी आई है वो आपके तालाब में ट्रांसफ़र नहीं होगी। फीड के साथ साथ आपको हर दिन में विटामिन सी की टेबलेट भी जरूर देना चाहिए जिस समय आपने स्टॉकिंग कर रहे हैं। और तालाब में नेचुरल फीड बनाने के लिए आपको बीच बीच में तालाब को फर्मेंटेड करना जरूरी है। दोस्तों, आप कोशिश करें कि आप अपने हार्वेस्टेड मछलियों को नवंबर तक ही बेच दें ताकि आपको मार्केट में अच्छा रेट जो है मिल सके। तो ये दोस्तों, यह थी पंगासियस मछली की खेती के बारे में जानकारी। यदि आपको कोई भी डाउट हो और या कोई ऐसा चीज़ हो जो हमने गलत कह डाली हो या हमसे कुछ मिस्टेक हो गई हो, छूट गई हो, तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में बिल्कुल लिख सकते हैं। वीडियो को एक लाइक और एक शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय जोहार।